दोस्तो नमस्कार बहुत बहुत स्वागा थे आपका मेरे इस नए वीडियो में आसा करता हूँ आप सभी स्वस्त और सुक्य होंगे तो चलिए सुरू करते हैं आज के वीडियो दोस्तो आज मैं जा रहा हूँ हंडा मूवी देखने मूवी देखने का फ़लान तो पहले दिन थे था सुक्रवार पांच जुलाई से ही मूवी लगी है तब से लेकिन मेरी बेटी का स्कूल का टाइमिंग कुछ इस तरह से है कि वो बिल्कुल भी फिल्म देखने के लिए सुटेबल नहीं था बारा परैतिजर में क्लास लगती है मेरी बेटी का तो बारा बजय का सो मैं देखनी सकता और उसकी क्लास छुटती है सभा पांस बजे तब भी मैं तीन से छेवाल वा सो भी नहीं देख सकता था इसलिए नहीं जा पाया हूँ बहुत तारिफे सुनने में आई है मूवी की अब मैं खुद देखूंगा तो आपको बताऊंगा कि इस मूवी सच मुश इतनी तारिफ के लायक है कि नहीं है ठीक है दोस्तों एक करोर तीस लाग के लगभग दो दिन में इस पिल्मन ने बिजनेस कर लिया है ऐसा पता चल रहा है तो देख के मैं बताता हूँ दोस्तों वीडियो में बने रहिएगा तो दोस्तों मैं टाकिज से आ चुका हूँ और टाकिज में टिकेट खिड की खुली नहीं है और उससे पहले ही बोल दिया गया है कि टिकेट पुरी बिख चुकी है और बाहर उसका ब्लैक में टिकेट बेचा जा रहा था 100 रुपए बालकाने का रेट है टिकेट का लेकिन 200 में बेचा जा रहा है खुले आम खुले आम यह सब हो रहा है दोस्तों तो इसका मैं क्लिप बनाया हूँ आप लोग भी देखिए और आप ही लोग बताए कि यह सही है तो दोस्तो देख सकते हो किस तरह धेरले के साथ खुले आओ ब्लैक में टिकेट बेची जा रहे हैं देख सकते हो और लोग खरीद भी रहा हैं जिस तरह ब्लैक में टिकेट ना खरीद हैं अगर आपको 200 रुपए में ही मूवी देखनी हैं तो मौल चले जाओ राजनान गाउं की सिल्वर स्किन में जाकर मोवी को देख ले पर इस तरह से ब्लैक में टिकेट खरीद कर आप इस तरह से इस धंदे को बढ़ावा ना दो ये बहुत ही गलत परंपरा शुरू हो रही है तो दोस्तो आप लोग अपने आखों से देख सकते हैं किस तरह से ब्लैक में टिकेट बेची जा रहे हैं तो दोस्तो देखा आपने ये सब चीजें बंध होनी चाहिए आप लोग भी ऐसे वीडियो बनाकर सोसल मेडिया पर डालिये ताकि इससे लोग जागरुक हों और ये जो चल रहा है धन्दा ये बंध हो भाई अगर आपको टिकेट बढ़ाना है तो डायरेक बढ़ा दीजिए पर इस तरह से ब्लैक में टिकेट मत बेचवाईए मुझे लगता है इसमें टाकिज परबंधन में मिला हुआ है ऐसा मुझे लगता है सच्चा है मुझे नहीं पता क्योंकि पूरी की पूरी टिकेट बिना टिकेट की खुले हुए बिग जाना और फिर उसी केमपाउन में ही टाकिज के दो-दो-सो रुपए में बिचना ये सब क्या है इसमें जरूर मुझे मिली भगत नजर आ रही है अब क्या है ये तो जांच का विसा है पर ये बंध होना चाहिए क्योंकि हर वेक्ति दो-सो रुपए अफोर्ड नहीं कर सकता या तो अगर आपको 200 ले नहीं है तो डारेक्ट वहां लिख दो बालकानी टिकेट 200 रुपए तो वो ऐसा कुछ लिख नहीं रहे हैं 100 रुपए वहां लिख रहे हैं और ब्लैक में 200 में बेच रहे हैं मैं पुलिस परसासन से भी रिक्रेस्ट करूँगा कि वो जाएं विदाउट ड्रेस जाएं और पदल लगाएं यह खुले आम हो रहा है ब्लैक में जो भी लायन में लगे हैं बालकानी में टिकेट लेने के लिए मूवी का तो उनसे बताया जा रहा है कि पुरी बिख चुक पर यह चुकि गलत है इसलिए मैं यह वीडियो बना रहा हूं आप लोग इसे जितना ज्यादा हो सके सेर कीजिए और विलोगों को जागरूप कीजिए और अगर आप लोग जाते हो मोवी देखने तो यह इस प्रकार का वीडियो भी आप लोग भी बनाकर सोसल मेडिया पर झाल